एक मिनट एक मिनट, मुझे कुछ कहना है। मुझे लगता है कि मैंने सारी Disturbing मैंगास पढ़ रखी है, जो सच भी बात है। तो अगर तुम्हारी नज़र में कोई Disturbing मांगा हो तो कमेंट सेक्शन में जाओ और उसका नाम लिखकर मेरे मुंह पे दे मारो कि भाई जा ये मांगा देख कर आ। बस यही कहना था। बैकग्राउंड म्यूजिक शुरू करते हैं। अगर तुम्हें कुछ कलेक्ट कर कर एक कलेक्शन बनाना हो तो तुम क्या कलेक्ट करोगे? मोस्ट ऑफली तुम वही चीजें कलेक्ट करोगे जो तुम्हारी फेवरेट हो। लेकिन अगर मैं कहूँ कि तुम्हारी फेवरेट चीजें काफी ज्यादा अजीब हो, मेरे अजीब का मतलब बहुत ज्यादा अजीब, और वही चीजों को ये मांगा बखूबी बताती है। ये मांगा में चार अलग अलग शॉर्ट स्टोरीज है और चारों स्टोरीज तुम्हारा दिमाग हिला कर रख देगी। मैं बात कर रहा हूँ फेटस कलेक्शन की, जो 2004 में आई थी। ये मांगा अभी कंप्लीट है और इसके ऑथर है कागो शिंतारो और इसके आर्टिस्ट भी यही है। इस मांगा की सबसे पहली स्टोरी एक लड़की की है जो अपने क्रश की छुई हुई और उससे रिलेटेड चीजों को कलेक्ट करने का शौक रखती है। शुरुआत में तो उसका हैंकरचीफ, पेन और ब्रेसलेट और ऐसी छोटी मोटी चीजों को कलेक्ट कर रही थी, लेकिन एक दिन उसके क्रश ने उसका हाथ पकड़ लिया फॉर सम रीजन। तो घर जाकर उस लड़की ने अपने हाथ के उस पोर्शन की स्किन निकाल कर अपने कलेक्शन में ऐड कर लिया और बस यही सोचने लगी कि अगर उसके क्रश ने उसे किस किया या उसके बॉडी पार्ट्स को छुआ तो क्या। और यही चीजें सोच सोच कर उसने अपने बॉडी पार्ट्स को निकाल कर उसके कलेक्शन में ऐड कर लिया। और फिर जो कोई भी लड़की उसके क्रश के आसपास या उसकी फ्रेंड हो तो वो लड़की ने वो सारी चीजें उन लड़कियों के साथ भी करने लगी और यहाँ तक कि उसने अपने कलेक्शन में अपने अबॉर्शन किए हुए बच्चों को भी रखने लगी और इन सारी चीजों में उस लड़की का फादर भी उसके साथ था। मैंने तो तुम्हें सिर्फ पहली स्टोरी बताई, इसमें और तीन ऐसी स्टोरीज है। दूसरी स्टोरी का नाम है हाराकिरी, तीसरी है होली नाइट और चौथी है वोरेशियस इचेस। ये मांगा जिसकी मैं अभी बात करने वाला हूँ, इसने ब्रूटैलिटी की सारी हदें पार कर रखी है और thank God कि ये मांगा कलर्ड नहीं है। मैं बात कर रहा हूँ पैनोरमा ऑफ हेल की। ये मांगा लेट 1984 में आई थी और उस समय ऐसी भी कोई मांगा बना सकता था इस चीज पर यकीन नहीं होता। इस मांगा को बनाया है हिनो हिदेशी ने। इनका एक और एक, एक वर्क है जो मैंने देख रखा है, उसका नाम है हिनो हिदेशी डोरेमोन, लेकिन इसके बाद मैं किसी और वीडियो में करूंगा। इस मांगा में एक पेंटर है जिसे पेंटिंग करना पसंद है, बट वो अपने पेंटिंग में कलर इस्तेमाल नहीं करता, वो अपने बॉडी का ब्लड इस्तेमाल करता है पेंटिंग करने के लिए। और अपने लाइफ की सबसे बड़ी पेंटिंग वो अब बना रहा है और अपने उस पेंटिंग का नाम रखा है पैनोरमा ऑफ हेल। और उस पेंटिंग को पेंट करने के लिए उसे बहुत सारा ब्लड चाहिए और इसी वजह से वो हर रोज एसिड पीता है और खून की उल्टी करता है और ये चीज वो हर रोज करता है जैसे उसके डेली रूटीन हो। और ऐसी कई सारी Disturbing हैबिट्स इस बंदे के पास है, जैसे इसे लोगों को जलते हुए देखना बहुत पसंद है।
एक शॉर्ट मांगा है जिसे मुझे तुम्हें बताना है, उसका नाम है ट्रैक्ट। अगर तुम कुछ खा रहे हो तो उस वक्त तुम्हें इस मांगा को बिल्कुल भी नहीं पढ़ना चाहिए। इस मांगा में एक भी डायलॉग नहीं है, ये मांगा कम्प्लीटली म्यूट है, लेकिन इसके पैनल्स काफ़ी ज़्यादा डिस्कस्टिंग है। इस मांगा के ऑथर है कागो शिंतारो। ये मांगा 2016 में आई थी और इस मांगा के सिर्फ एक ही वॉल्यूम है जिसके अंदर पाँच चैप्टर्स है। कागो शिंतारो ने सुपर डायमेंशनल लव गन भी बनाई थी। मैं इस मांगा को अपनी लिस्ट में ऐड जरूर करता, लेकिन शायद इस मांगा को काफ़ी लोगों ने रीड कर रखा है। तो मुझे कमेंट करके बताओ कि किस किस ने सुपर डायमेंशनल लव गन को रीड कर रखा है। इस मांगा की शॉर्ट स्टोरीज ने मुझे काफ़ी दिनों तक डरा कर रखा हुआ था। इसकी कुछ शॉर्ट स्टोरीज तो सिर्फ दो पेजेस की है, लेकिन वो दो पेजेस भी तुम्हें डरा कर रखने के लिए काफ़ी है। इस मांगा में बताया है कि अगर तुम्हारे स्कूल में, घर में, ऑफिस में अगर घोस्ट हो तो क्या होगा, और अगर तुमने एक बार भी उस मांगा के कैरेक्टर्स की जगह पर खुद को रख लिया तो तुम बिल्कुल भी अकेले नहीं रह पाओगे। मैं बात कर रहा हूँ सीड ऑफ एंजाइटी की। ये मांगा 2002 में आई थी और इसके ऑथर है नाकायामा मसाकी, और ये पीटीएसडी रेडियो के भी ऑथर है। पीटीएसडी रेडियो में भी ऐसे ही शॉर्ट हॉरर स्टोरीज है। अगर तुम्हें सीड ऑफ एंजाइटी काफी नहीं है तो इसका सेकंड पार्ट भी है, उसका नाम है सीड ऑफ एंजाइटी प्लस। और अगर तुम्हें ये भी काफी नहीं है तो इसका थर्ड पार्ट भी है जिसका नाम है सीड ऑफ एंजाइटी एस्टेरिस्क। तुम इसे एस्टेरिस्क के बदले स्टार भी कह सकते हो। बेसिक स्टोरी लेकिन आर्ट टॉप नॉच है। मैं बात कर रहा हूँ फ्रिक आइसलैंड की, एक आइलैंड जिस पर कुछ लोग रहते हैं। उन्हें लोग कहना गलत होगा, मैं उन्हें म्यूटेंट्स कहूंगा। ब्लैक मैजिक की वजह से उनके पास सुपरनैचुरल पावर्स आ जाती है और बदले में वो लोगों को मारते हैं। जो कोई भी इस आइसलैंड पर आता है वो जिंदा लौट कर नहीं जाता। ये मांगा 2014 में आई थी और इसके 24 वॉल्यूम्स है और इसके ऑथर है होकाजोनो मसाया। होकाजोनो मसाया ने पंपकिन नाइट भी बनाई थी और इस मांगा में तुम्हें ब्रुटैलिटी भर भर कर मिलेगी। और अगर तुम्हें फ्रेक आइसलैंड पसंद आई तो इसकी जैसी और एक एक मांगा है जिसका नाम है ऑफल आइसलैंड। इस मांगा को समझने के लिए तुम्हें थोड़े ऊपर का लेवल का होना पड़ेगा, क्योंकि इसकी शॉर्ट स्टोरीज काफी ज्यादा डिस्टर्बिंग और वियर्ड है और शायद कुछ तुम्हें समझ में भी ना आए। अल्ट्रा गैश इन्फर्नो ये एक ईरोगुरु मांगा है और अगर तुम्हें ईरोगुरु नहीं पता तो तुम इसे मांगा का जॉनरा भी समझ सकते हो, जो कम्प्लीटली फोकस करता है इरोटिज्म और सेक्सुअल करप्शन पर, और इसकी स्टोरीज भी इसी पर बेस होती है। इस मांगा में नौ अलग अलग शॉर्ट स्टोरीज है और इस मांगा को लिखा है मराओ सुई हीरो ने। ये मांगा लेट 1999 में आई थी और इसी वजह से इस मांगा का आर्ट काफी ज्यादा पुराना है और इस मांगा में जापानीज सोसाइटी के taboo टॉपिक्स को बताया है। तो ये वीडियो यही तक था। मुझे एक चीज़ तुम्हें बतानी है, ये वो सारी मैंगास है जिसे मैंने तुम्हारे लिए ढूंढ कर निकाली है और ये सारी मैंगास डिस्टर्बिंग और घोर सीन से भरी हुई है और मैंने इन सारी मैंगास में से भी कुछ चुनिंदा मैंगास तुम्हारे निकाली है जिसकी स्टोरीज भी काफी अच्छी हो और वो सारी घोर और डिस्टर्बिंग भी हो। तो इसके लिए मेहनत लगती है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और अगर तुमने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे कमेंट करो और मुझसे कम्युनिकेट करने की कोशिश करो। तो ये वीडियो यही तक था, थैंक यू सो मच। और अगर तुमने इसका पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो ये रहा वो वीडियो, जाकर जरूर देखना। तो मैं तुम्हें वही मिलूंगा, बाय।